दोस्तों Peb प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड में आप समूह दो, उप समूह चार, समूह परीक्षण एवं समक्षक पदों के लिए सीधी एवं बैकलॉग भर्ती तथा patwari पदों के लिए आवेदन कैसे कर सकते हैं, इस वीडियोस में हम बात करने वाले हैं आप patwari के लिए आवेदन कैसे कर सकते हैं प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड के तहत। दोस्तों, इस वैकेंसी के लिए आप अपने किसी भी नजदीकी MP Online पोर्टल पर जा सकते हैं या सीधे ही आप MP Online पोर्टल से इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। कैसे आवेदन करेंगे इसके बारे में पूरी जानकारी आपको देने वाला हूं, तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा जरूर देखें। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है इमरान, आप देख रहे हैं Digital Samadhan यूट्यूब चैनल। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, बैकलॉग भर्ती तथा patwari पदों के लिए आप ऑनलाइन आवेदन कैसे करेंगे? तो आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपके पास में पीईबी का उम्मीदवार प्रोफाइल पंजीयन होना आवश्यक है, जिसकी मदद से आप यहां पर इसके लिए आप आवेदन कर पाएंगे। उम्मीदवार प्रोफाइल पंजीयन कैसे बनाया जाता है, इसके लिए मैंने प्रॉपर एक वीडियो बना दिया है। वीडियो आपको ऊपर आई बटन और नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, तो आप जाकर के देख सकते हैं। प्रोफाइल पंजीयन बना लेने के बाद आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो चलते हैं सीधा ही मॉनिटर स्क्रीन पर और आवेदन की पूरी प्रक्रिया जान लेते हैं।
दोस्तों, अगर यदि आप MP Online संचालक हैं तो पहले कोशिश कीजिए आप अपने MP Online पोर्टल को लॉगिन कर लें, उसके बाद आप इस फॉर्म को भरें जिससे कि आपको कमीशन मिलेगा। और अगर यदि आप आम नागरिक हैं तो आपको MP Online पोर्टल पर आ जाना है। यहाँ पर आपको नागरिक सेवाएं में आना है, आवेदन में आना है। यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके Peb प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड का आइकन नजर आ जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है।
जो भी वैकेंसीज निकली हुई हैं यहाँ पर आपको शो हो जाएगी। किस वैकेंसी के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस वैकेंसी की डिटेल्स यहाँ पर नजर आ जाएगी। मुझे patwari पदों की संयुक्त भर्ती के लिए आवेदन करना है तो यहाँ पर उसकी तिथि दी जा रही है और अंतिम तिथि दी जा रही है। आवेदन करने के लिए इस बॉक्स को क्लिक करेंगे, इस बॉक्स को चेक मार्क करके आगे बढ़े पर क्लिक करेंगे। अब जो आपने प्रोफाइल पंजीयन किया है, पंजीयन क्रमांक नंबर और जन्म तिथि यहाँ पर दर्ज करेंगे। इस कैप्चर कोड को फिल करके सत्यापन कर आगे बढ़ाएं पर क्लिक करेंगे। अब आपकी प्रोफाइल के अनुसार अधिकतर जानकारी यहाँ पर पहले से ही ले ली गई है। आपको नीचे आना है, आगे बढ़ाएं पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपकी सभी जानकारी नजर आ रही है जो कि आपने प्रोफाइल पंजीयन में दी थी। आपको नीचे आना है, क्रमांक नंबर 33 के बाद से आपको आपकी अन्य और जानकारी भी देना है, जैसे कि क्लास वर्ग, भूतपूर्व सैनिक हैं या फिर बिना वर्ग के हैं, उसका चयन कर लेना है। अगर भूतपूर्व सैनिक हैं उसकी जानकारी आपको यहाँ पर देनी होती है, अगर नहीं है तो नहीं पर क्लिक करना है। इसी प्रकार की और अन्य जानकारी भी आपसे पूछी जा रही है, उसके अंतर्गत आते हैं तो हाँ पर क्लिक करना है, अन्यथा नहीं पर क्लिक करना है। इसी प्रकार से क्रमांक नंबर 45 में आप देखेंगे, अगर यदि आप सरकार द्वारा दी जा रही किसी भी सर्विस का लाभ आप यहाँ लेना चाहते हैं, आप हाँ पर क्लिक करेंगे, अन्यथा नहीं पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ click here to select preference पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर पदों की सूची दी गई है, किस पद के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस पर आपको टिक कर देना है।
अब दाईं ओर आपने जितने भी पद के लिए अप्लाई किया है या, या फिर हाँ में टिक किया है उसकी जानकारी नजर आ जाएगी।
अब आप इसमें से कौन से जिला या फिर कौन से पद को ऊपर रखना चाहते हैं तो आप उसे सिलेक्ट करके ऊपर एरो पर क्लिक करके उसे टॉप पर रख सकते हैं, अपने अनुसार चॉइस कैटेगरी पर रख सकते हैं, फर्स्ट पर रखना चाहते हैं या सेकंड पर रखना चाहते हैं। जैसे मैं यहाँ पर जबलपुर को फर्स्ट कैटेगरी में रखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर जबलपुर को क्लिक करके ऊपर एरो पर क्लिक करके टॉप पर ले जाऊंगा। तो ठीक इसी प्रकार से आप भी फर्स्ट चॉइस और सेकंड चॉइस सेलेक्ट कर सकते हैं अपने अनुसार पद और लोकेशन को।
46 नंबर पर मध्य प्रदेश रोजगार पंजीयन आपके पास में होना चाहिए, यानी कि आवेदक के पास में होना चाहिए। रोजगार पंजीयन कैसे किया जाता है और रोजगार पंजीयन के लिए आवेदन कैसे करते हैं, इस पर मैंने पूरा एक प्रॉपर वीडियो बना दिया हूँ। ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन पर भी इसका लिंक मिल जाएगा। तो रोजगार पंजीयन का पंजीयन क्रमांक और कब जारी किया गया है उसका दिनांक यहाँ पर आपको दर्ज कर देना है। इसके पहले ऊपर आप यहाँ पर देखेंगे, अब जिसका भी आप यहाँ रोजगार पंजीयन कर रहे हैं यहाँ पर आप उसके बारे में देख सकते हैं जीवित पंजीयन है या नहीं, यानी कि पंजीयन निरस्त तो नहीं कर दिया गया है। रोजगार पंजीयन किस शहर से बनाया गया है उसका नाम यहाँ पर दर्ज कर देना है। इसके बाद आपको हाँ पर क्लिक करना है कि आपने सभी जानकारी पढ़कर ही उस पर टिक किया है। यदि आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं तो आपको यहाँ पर आपका शहर का नाम सिलेक्ट कर लेना है। अब शहर का प्रथम नाम यहाँ पर चयन करना है जहाँ पर आप एग्जाम देना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको चार एग्जाम सेंटर सिलेक्ट कर लेना है कि कहाँ कहाँ आप एग्जाम शहर सिलेक्ट करना चाहते हैं। जैसे कि पहला हम यहाँ पर चयन कर लेते हैं जबलपुर, सेकंड में हम सतना कर देते हैं, थर्ड में हम कटनी कर देते हैं, फोर्थ में हम बालाघाट का चयन कर देते हैं। उसके बाद नीचे इस बॉक्स को चेक मार्क करना है और आगे बढ़ाए पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको आपके द्वारा भरा हुआ फॉर्म नजर आएगा, उसे अच्छे तरह से चेक कर लेना है। यहाँ पर भुगतान नहीं लिखा आ रहा है, इसका मतलब अभी आपने इसकी पेमेंट नहीं की है। आपको नीचे आ जाना है, आप इसका प्रिंट ले सकते हैं। पहले आपको इस प्रिंट पर क्लिक करना है, उसके बाद नीचे फिर आपको प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करना है।
अगर यदि आप MP Online संचालक हैं तो आपको MP online portal payment gateway पर ले जाया जाएगा, जहां पर आपके MP Online पोर्टल पर पेमेंट उतनी मौजूद होना चाहिए जितनी इसकी फीस है, वहां से आप इसका ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। और अगर यदि आप आम नागरिक हैं तो आपको पेमेंट गेटवे पर ले जाया जाएगा, आप अपना एटीएम या नेट बैंकिंग या debit card, credit card, UPI के माध्यम से पेमेंट कर पाएंगे।
इसके बाद आपको यस पर क्लिक करना है, फिर प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करना है। पेमेंट मोड पर ले जाया जाएगा। यहाँ पर कैश पेमेंट के माध्यम से लेना चाहते हैं या फिर क्यूआर कोड के माध्यम से, उसका चयन कर लेना है। मैं कैश पेमेंट पर क्लिक करूंगा, प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करना है। MP Online का पासवर्ड आपको यहाँ पर दर्ज कर देना है, फिर कंफर्म पेमेंट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपका फॉर्म सफलतापूर्वक भर चुका है, यहाँ पर इसका भुगतान भी हो चुका है। अब नीचे जाकर के आप प्रिंट पर क्लिक करके इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं।
होप की वीडियो पसंद आया होगा। इसी प्रकार की ढेर सारी वीडियोस देखने के लिए चैनल पर पहली बार हो तो Subscribe करना ना भूलें। वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं अगली किसी वीडियोस में, मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।